7 चड़ के चुनाव संपन हुए साथ तारी को और उसके बाद 6 चड़ के जो पीछे के चुनाव चंपन हुए उस समय स्रियतले सहाद वजी नहीं ऐसा कोई आरोप नहीं लगाया 7 चड़ के चुनाव के बाद जो अलग-अलग चैनों एजेंशियों के माध्यम से एक जित बोला है जिसमें भाज़पा एक बार फिर से बड़े बहुमत के साथ सत्ता में वापसी कर रही है उसके बाद उनके गुंडे उनके अफराधी उनके तथाकतित गडबंदन करने वाले जो उनके साथ ही सही होगी ह और उनके आरोप निशित तोर से महोल को खराब करने की कोशिस है अध्याद हो जी मैं आप से पहना चाहता हूं दहर रखो दस तारीक को मदगणा होगी और मदगणा के बाद जो भी मसीन के अंदर जंता ने अपने मता अधिकारी का प्रयोब करके भेजा होगा वह सामने आ कराने के लिए मैं सबसे पहले चुनाव आयोग को फ्रसाप पूलिस और प्रसासन को और जंता धंदाओ करता हूं स्थरेकों अपने लोगतंत्र को बचाने के लिए राख बाट से बचाने की रच्छा के गुंडों अपरादियों माफियों से बचाने की रच्छ किया है इसके कारणाज उत्तर प्रेश का एक अच्छा माहौल है लोग सुरच्छा चाहते हैं लोग विकास चाहते हैं गरीबों के साथ जो योजनाएं उन तक पहुंचनी चाहिए डवल इंजन की सरकार की माध्यम से जो लगातार पहुंची है उससे लोग खूस हैं इसलिए भारती जनता पार्टी का गुंधन के पच्छ में आएंगे आपके इस प्रकार के बयान मुझे लगता है कि आप भॉखलाहट में घबराहट में देने का काम किये हैं या तो आपके सपने में कोई आ गया होगा और कहा होगा अखले स्यादो जी बंद करो प्रयास 22 में मैंने पहले देश का सबसे बड़ा सूबा सुना रहा है अपना फैसला आ रहे हैं यूपी और चार अन्य राज्यों के विधान सभाज जुनाव के नतीजे इन नतीजों से जुड़ी हर बात सटीक विशलेशन आप तक पहुँचेगा दस मार्च को दिन भर जुड़े रहिए नवभारत टाइम्स आनलाइन के साथ तुड़ा प्राच झालाट अन्य प्राचा था-बू़े बात